Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट मतलब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि मैं हर वीडियो में मोस्ट बोलता हूं, लेकिन आज का वीडियो एक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज हम पढ़ेंगे हमारे एट्थ स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री का चैप्टर नंबर ट्वेल्व, जिसका नाम है India Gains Independence. आज हमें आजादी मिल जाएगी। वैसे आजादी तो 1947 में मिल चुकी है दोस्तों, लेकिन वो एग्जैक्टली कैसे मिली है ना, वो आज के इस lecture video से आपको पता चलेगा। लेकिन दोस्तों आपको बहुत बेहतरीन तरीके से मैं बताऊंगा, बहुत सारे लोग जानते तक नहीं है कि यार 1947 जब हमें आजादी मिली तब एग्जैक्टली हुआ क्या था, क्या-क्या चीज चल रही थी हमारे देश में। तो ये सब चीज आज आपको इस वीडियो के थ्रू पता चलेगा। तो हम लेकर आए हैं इस चैप्टर का lecture number two. Already lecture number one में डिस्कस किया था कि किस प्रकार बाकी चीजें हो रही थी, जिसमें मैंने बताया था कि बहुत सारे लोग ने अलग-अलग तरीके से कोशिश की हमें आजादी दिलाने के लिए, जिसमें बहुत सारे लोग का योगदान रहा है, बहुत सारे लोगों ने अपनी जान की कुर्बानी दी है, सैक्रिफाइसेस किए हैं, बहुत सारी चीजें चल रही थी उस दौरान। लगभग 1945 वर्ल्ड वॉर के दौरान हमारा फ्रीडम फॉर जो इंडिपेंडेंस था वो काफी तेज हो गया था। फिर वेवेल्स का प्लान आ गया, उसमें फिर जो नेक्स्ट कैबिनेट मिशन वो भी पास नहीं हुआ, और एक तरीके से इंडिया और पाकिस्तान दो अलग देश करने का जो निर्माण था, जो प्रस्ताव था मुस्लिम लीग द्वारा, ये भी अभी फेल होता हुआ नजर आ रहा था। लेकिन मुस्लिम लीग कहां हार मारने वाला था, उसने तो पाकिस्तान को अलग करवा के ही माना। तो ये कैसे हुआ, ये सब चीज आज के इस वीडियो से आपको पता चलेगा। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देख लेना। एंड साथ ही में आप जानते हो कि हमने आपके लिए बाकी सब्जेक्ट्स पूरा पहले कंप्लीट कर दिया है, और आप प्लेलिस्ट को चेक करोगे तो आपको प्रॉपर सब्जेक्ट वाइज, ठीक है, चैप्टर वाइज और लेक्चर वाइज वीडियो पूरा अरेंज मिलेंगे हमारे प्लेलिस्ट में। तो आप वहां से जाके पढ़ाई कर सकते हो, या फिर सिंपली आपको जो भी चैप्टर पढ़ना है, जैसे कि ये चैप्टर अगर पढ़ना है आपको तो डायरेक्ट यूट्यूब पे सर्च मारोगे, that is India gains independence by Rahul sir, JR tutorials, आपको हमारे लेक्चर्स दिख जाएंगे। आप वहां पे क्लिक करके पढ़ाई कर सकते हो और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो। ठीक है, तो बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहना और अच्छे मार्क्स लेकर आते रहना, कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर करते रहना। ठीक है, शुरुआत करते हैं आज की बेहतरीन lecture video की। तो सबसे पहले आप जानते हो कि प्रीवियस वीडियोस में हमने देखा था किस प्रकार वेवेल्स प्लान जो था, वेवेल्स लेके आए थे, वाइसरॉय ऑफ इंडिया थे उस वक्त ब्रिटिश गवर्नमेंट के। ठीक है, तो वो उन्होंने किया। उसके बाद कैबिनेट मिशन बैठक हुई, उसमें मुस्लिम लीग ने प्रस्ताव रखा कि हमें मुस्लिम जो कंट्री है वो अलग करना है, पाकिस्तान को अलग बनाना है। लेकिन because of the जो कांग्रेस था वो ये नहीं चाहता था कि यार इंडिया दो हिस्सों में डिवाइड हो जाए। इंडियन नेशनल कांग्रेस जो उस टाइम पे था वो ये बिल्कुल नहीं चाहती थी कि हमारा इंडिया दो हिस्सों में डिवाइड हो जाए। तो ये सब चीज़ के लिए इन्होंने मना कर दिया, विरोध किया, तो ये सब चीज़ प्रस्ताव अच्छे से पास नहीं हुआ। लेकिन मुस्लिम लीग हार नहीं मानने वाला था। तो उसके बाद जो आया, एक आया डायरेक्ट एक्शन प्लान। वो क्या था ये हम लोग आज सबसे पहले डिस्कस करेंगे, डायरेक्ट एक्शन प्लान। तो इसमें क्या हुआ, तो बेसिकली डायरेक्ट एक्शन प्लान नाम से पता चल जाएगा कि यानी कि कुछ एक्शन हुआ था उस दिन। तो बेसिकली क्या हुआ कि जो भी आ, पाकिस्तान को लेकर डिमांड था वो फुलफिल जब नहीं हुआ, क्योंकि मुस्लिम लोग यार कितना कोशिश कर रहे थे, मुस्लिम लीग जो था वो बहुत कोशिश कर रहा था कि यार कैसे ना कैसे करके जितने भी माइनॉरिटीज वाले जो हैं उनको अलग कर दिया जाए और इनको अलग कर दिया जाए। तो ये सब चीजें हो रही थी उस दौरान। ठीक है, तो बहुत सारे ऐसे व्यक्ति थे जो ये चाहते थे कि अच्छे से पार्टीशन हो जाए ताकि दोनों में कोई मसला ना रहे। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग थे जो ये बिल्कुल नहीं चाहते थे कि हमारा कंट्री दो हिस्सों में डिवाइड हो जाए। तो ये सब चीज उस दौरान बहुत ज्यादा चल रहा था। तो जब फुलफिल नहीं किया गया तो मुस्लिम लीग ने, जो मुस्लिम लीग था दोस्तों आपको मैं बता दूं, ठीक है, मुस्लिम लीग ने क्या किया, मुस्लिम लीग ने एक डायरेक्ट एक्शन प्लान की शुरुआत की। अब डायरेक्ट एक्शन प्लान उस दिन का जो तारीख है वो है 16 अगस्त 1946, यानी कि आजादी से आप देखोगे तो लगभग एक साल पहले 16 अगस्त 1946 में एक डायरेक्ट एक्शन प्लान हुआ, जिसमें क्या हो गया, पूरे देश में वायलेंस फैल गया। यानी मुस्लिम लीग ने क्या कर दिया, वायलेंस फैलाना शुरू किया, हर जगह दंगे होने लगे। आपने सुना भी होगा, आपने कुछ मूवीज भी देखी होगी जिसमें आपने देखा होगा कि आजादी के जस्ट पहले हमारे देश में बहुत दंगे चल रहे थे, खासकर हिंदू और मुस्लिम को लेके बहुत ज्यादा दंगे चल रहे थे, मार धार हो रहा था, इधर के लोग उसको मार रहे थे, उधर के लोग इनको मार रहे थे, तो ऐसा मार धार चल रहा था। वो भी मारना मतलब मारना पीटना नहीं, जान से मारना, इस प्रकार की जो वायलेंस एक्टिविटीज थी बहुत ज्यादा जोरों से चल रही थी हमारे देश में, जिसके वजह से हमारे देश में हिंदू मुस्लिम रायट्स इतना पीक पे पहुंच चुका था कि कंट्रोलेबल भी नहीं था, बहुत ज्यादा खतरनाक सिचुएशन आ गया था। एंड यहाँ पे एक नावखोली रीजन करके एक जगह है, वहां पे बहुत ज्यादा खतरनाक <clears throat> इंसिडेंट हुआ था, तो उसको ही रोकने के लिए यहाँ पे गांधी जी वहां पे पहुंच गए थे। <clears throat> सॉरी, माफ करना, <clears throat> उसको ही रोकने के लिए गांधी जी जो है वहां तक पहुंच गए थे। तो वहां पे पहुंचने के बाद गांधी जी ने देखा कि यार बहुत ज्यादा खतरनाक सिचुएशन है, तो गांधी जी ने अपनी जान की परवाह ना करते हुए वो वहां पे गए, बंगाल प्रोविंस में गए और ये दंगे को रुकवाने की उन्होंने बहुत दिलो जान से कोशिश की यार कि ये दंगा रुक जाए, क्योंकि यार देश से बड़ा कुछ नहीं था उनके लिए। एंड या फिर मुझे ऐसा भी लगता है कि यार आप लोग भी ऐसे ही होंगे, मैं भी ऐसे ही सोचता हूँ कि यार देश से बड़ा कुछ चीज़ नहीं है, कुछ जरूरत पड़ने पे हम देश में, देश के लिए जान भी दे सकते हैं, क्योंकि देश हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है ना। जैसे आर्मी के जो ऑफिसर्स होते हैं यार, दिनों रात हमारी रक्षा करने के लिए बॉर्डर्स पे खड़े होते हैं, minus degree Celsius, minus five, minus ten degree Celsius Siachen glaciers पे खड़े होते हैं ताकि कोई दुश्मन हम पे अटैक ना कर सके। तो यार वही चीज हम बता रहे हैं कि यार वो चीज, वो दौरान बहुत ज्यादा वायलेंस हो गया था, हिंदू मुस्लिम रायट्स हो रहे थे, तो बंगाल में भी काफी ज्यादा मसैकर हो रहा था, उसकी वजह से बहुत घटनाएं हो रही थी। तो वो सब चीज को कंट्रोल करने के लिए गांधी जी वहां पे गए थे, ठीक है। अब शांति जो है वो धीरे धीरे कोशिश भी हो रही थी कि कायम हो जाए, लेकिन बहुत जगह दंगे कंटिन्यू चल रहे थे। फिर उसके बाद क्या हुआ, डायरेक्ट एक्शन प्लान के दौरान ये डायरेक्ट एक्शन प्लान कर दिया कि यार मुस्लिम लीग ने बात से कोशिश की तो अलग कंट्री नहीं बना पाए, तो अब उन्होंने दंगे शुरू कर दिए। अब दंगे शुरू करने के बाद क्या हो गया कि एक मजबूरी आ गई, एंड उस मजबूरी में इंडिया को अंतरिम गवर्नमेंट की रचना करनी पड़ी। अंतरिम गवर्नमेंट क्या है ये हम डिस्कस करेंगे, that is the establishment of the interim government, ठीक है। एस्टैब्लिशमेंट, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा एस्टैब्लिशमेंट ऑफ अंतरिम, ऑफ अंतरिम गवर्नमेंट। अब अंतरिम गवर्नमेंट क्या होती है, ठीक है, देखो अंतरिम गवर्नमेंट की बात करूं यानी कि इमरजेंसी वाली गवर्नमेंट, तुरंत तत्काल वाली गवर्नमेंट, अंतरिम मतलब होता है फास्ट बना दो तुरंत।
ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो गया कि जब देखा गया बड़े-बड़े ऑफिसर्स द्वारा, क्योंकि अभी ब्रिटिश ने पूरा इंडिया को आजाद किया नहीं था, बस उन्होंने बोल दिया था कि हम आजाद आपको करने वाले हैं, लगभग दो, दो साल के अंदर आपको आजाद हम कर देंगे। प्रोसेस शुरू हो गया था आजादी का। तो इंडिया वाले जानते थे कि हमें आजादी मिलने वाली है और मुस्लिम लीग भी ये जानती है, और उनका जो डिमांड था कि आजादी मिलते टाइम पे ही इंडिया और पाकिस्तान को अलग कर दिया जाए, लेकिन वो फुलफिल नहीं कर पाए क्योंकि कांग्रेस ने विरोध किया था। कांग्रेस ये बिल्कुल नहीं चाहती थी कि अलग कंट्री बने, तो ये चीज को करने के लिए उन्होंने दंगा कर दिया, और दंगा कर दिया इसका मतलब कहीं ना कहीं पूरे देश में दंगा होगा तो अपने आप पार्टीशन हो जाएगा, इस प्रकार उनका सोच था, और ये एग्जैक्टली वैसे ही हुआ। तो बेसिकली अंतरिम गवर्नमेंट क्या हुआ कि गवर्नमेंट जो थी ब्रिटिश की उस टाइम पे, जो उस टाइम के जो व्यक्ति थे, जो विसरॉय थे वेवेल, उस टाइम के जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के जो विसरॉय थे जिसका नाम था वेवेल, ठीक है, जो वेवेल थे ना उस टाइम के विसरॉय, तो उन्होंने क्या कर दिया यहाँ पे इंडिया का एक अंतरिम गवर्नमेंट का एस्टैब्लिशमेंट करने का जो है प्रस्ताव रखा। एंड यहाँ पे जितने भी बड़े-बड़े व्यक्ति थे उस टाइम के जो इंडिया के थे, जो व्यक्ति थे उनको सामने रखा। और उस टाइम पे जो सबसे बड़े व्यक्ति थे जो कि थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, आप जानते हो उनके बारे में, जो कि हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके, पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे उस टाइम के लीडर को हेड रखा गया था। एंड यहाँ पे अंतरिम गवर्नमेंट की शुरुआत की। तो मुस्लिम लीग जो था वो इनिशियली तो पहले डिनाई कर रहा था कि हम ये होने नहीं देंगे, हम गवर्नमेंट को बनने नहीं देंगे, इंडिया की सरकार नहीं बनने देंगे, मुस्लिम लीग मना कर रहा था इनिशियली, लेकिन धीरे धीरे उसको भी मजबूरी थी तो कहीं ना कहीं उसको भी धीरे धीरे मजबूरी में पार्टिसिपेट करना पड़ा। और इस प्रकार से ये जो अंतरिम गवर्नमेंट थी वो बन गई हमारे देश में, इंडिया की एक अंतरिम गवर्नमेंट यानी इमरजेंसी वाली गवर्नमेंट बन गई, जिसके हेड कौन थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू थे उस टाइम पे। और धीरे धीरे ये अंतरिम गवर्नमेंट स्मूथली रन हो, लेकिन ये सब चीज हो नहीं पा रहा था क्योंकि रायट्स चल रहे थे, दंगे चल रहे थे देश में, तो प्रॉपर तरीके से जितना स्मूथ ये गवर्नमेंट का वर्किंग होना चाहिए उसके हिसाब से ये वर्किंग नहीं हो पा रहा था। उसके बाद क्या आया, एक और व्यक्ति थे ब्रिटिश के जिनका नाम था माउंट बैटन, उन्होंने क्या प्लान बनाया तो वो हम लोग पढ़ेंगे। माउंट बैटन प्लान, इनका प्लान क्या था? तो बेसिकली क्या होता है, उस टाइम के जो विसरॉय थे वेवेल, इंडिया के जो विसरॉय थे वो वेवेल थे, लेकिन क्या हो गया कि जैसे ही वो अंतरिम गवर्नमेंट का फॉर्मेशन हो गया तो कहीं ना कहीं ब्रिटिश जो थी वो अपना अभी बोरिया बिस्तर समेट रही थी, क्योंकि उनका पूरा प्लान था कि हम क्या करेंगे जून 1948 तक, पूरा प्लान था कि 1948 जून तक हम ये इंडिया को खाली कर देंगे, देश खाली कर देंगे और अपने देश को लौट जाएंगे। तो ये इसके लिए अभी वक्त था, इसके लिए अभी टाइम था, लगभग एक डेढ़ साल का टाइम था। लेकिन उस दौरान जो वेवल थे, क्योंकि देखो ट्रांसफर्स भी हो रहे थे, जो वेवल था उन्होंने ट्रांसफर ले लिया, अपना उधर चले गए। तो उस दौरान जो इंडिया में जो विसरॉय आए बन के, जो वेवल के बाद जो विसरॉय आए वो कौन आए, माउंट बैटन आए, ठीक है ना। माउंट बैटन जो था उस टाइम पे क्या था, विसरॉय था, ठीक है। अब वो विसरॉय जो था अपॉइंटेड कर लिया उसको, उसको चूज कर लिया गया था कि that is it is a he is a viceroy of India. तो उन्होंने क्या बना, एक, एक डिस्कशन हेल्ड किया इंडिया के पार्लियामेंट जो भी मेंबर्स थे, बड़े-बड़े जो लीडर्स थे, उनके साथ उनका एक डिस्कशन हुआ और उन्होंने एक सजेशन दिया, एक डिसीजन बोला कि बेहतर यही होगा अगर आपको इंडिया में शांति चाहिए, अगर आपको इंडिया एक इंडिपेंडेंट कंट्री चाहिए तो आपके लिए बेहतर यही होगा कि आप क्या करो, इंडिया को एंड पाकिस्तान को अलग अलग कर दो, नहीं तो ये दंगे ऐसे ही चलते रहेंगे और ये देश कभी आज़ादी का सुख नहीं देख पाएगा। तो माउंटबेटन ने उस प्रकार का प्लान बनाया और इंडिया के जो पार्लियामेंट्री जो लीडर्स थे, जो बड़े-बड़े लोग थे वहां पे जो उस वक्त प्रेजेंट थे, उनके साथ मीटिंग कंडक्ट करके ये फैसला अपना सुनाया। और ये फैसले को पहले तो इंडियन नेशनल कांग्रेस ने बिल्कुल अपोज किया, क्योंकि यार इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी, ठीक है, वो बिल्कुल नहीं चाहती थी कि हमारे देश का दो टुकड़ा हो जाए, बिल्कुल नहीं चाहती थी। उन्होंने बहुत अपोज किया इंडियन नेशनल कांग्रेस ने। लेकिन एक वक्त आया कि उनको भी लगा कि यार यही सही फैसला है, क्योंकि अगर हम इस चीज़ को अग्री नहीं करेंगे, इस चीज़ को अगर हम नहीं मानेंगे तो क्या होगा, देश में बहुत दंगे होंगे, बहुत लोग को अपनी जान से हाथ धोना पड़ेगा और ये बहुत ज़्यादा खतरनाक सिचुएशन आएगा। तो ऐसा ना हो, एकदम हेल्पलेस हो गए थे इंडियन नेशनल कांग्रेस, एक टाइम पे हेल्पलेस हो गई और मजबूरी में, हेल्पलेसनेस के वजह से उन्होंने क्या कर दिया, डिसीजन ले लिया और एक्सेप्ट कर लिया कि इंडिया और पाकिस्तान को अलग करना ही, अलग अलग कंट्रीज बनाना ही सबसे इंपॉर्टेंट डिसीजन है और सबसे सही डिसीजन भी है। तो ये सब चीज हो गया। और इसीलिए कुछ टाइम के बाद ये जो माउंटबेटन प्लान जब आ गया, कुछ टाइम के बाद हमारे देश को आजादी जो है मंजूर कर दी गई और एक एक्ट बनाया गया, एक कानून बनाया गया जिसका नाम था इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट। आप जानते हो दोस्तों कि हर चीज का एक कानून बनता है, ठीक है ना, ये एक्ट होता है, वो एक्ट होता है, ऐसा एक्ट मतलब क्या होता है, कानून। तो इंडिया का भी, इंडिया का भी क्या था, एक आजादी का एक एक्ट बनाया गया, एक कानून बनाया गया ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा, ताकि इसको कोई फ्यूचर में तोड़ ना सके। एंड नॉर्मली एटीन्थ, कौन सा तारीख याद रखो, एटीन्थ जून 1947, एटीन्थ जून 1947 हमें आजादी कब मिली थी, फोर्टीन्थ अगस्त के रात में, यानी 15 अगस्त के दिन, 15 अगस्त 1947 का हम सेलिब्रेट करते हैं। तो लगभग एक दो महीने पहले, डेढ़ दो महीने पहले की बात है, यहाँ पे 18 जो, जो जून था 1947 के दिन जो है माउंट बैटन प्लान के अकॉर्डिंग, जो माउंट बैटन जो थे उन्होंने जो प्लान बनाया था उसके अकॉर्डिंगली अगर बात करें तो ब्रिटिश पार्लियामेंट में, ब्रिटिश का जो पार्लियामेंट था उसमें डिस्कशन हुआ था और ये जो एक्ट था इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट, इसको क्या कर दिया था, अलाउ कर दिया गया था एंड पास कर दिया गया था। जैसे आज के डेट में हमारे पार्लियामेंट में बैठक होता है ना, कुछ भी कानून लाना होता है तो किसान कानून, ये कानून, वो कानून, तो बैठ के डिस्कशन होता है, फिर उसको एक्ट को पास करते हैं। सेम उसी प्रकार इंडिया के इंडिपेंडेंस एक्ट को पास कर दिया गया था उस तारीख को। एंड पंद्रह अगस्त के दिन वो सुनहरी घड़ी आ गई थी कि पंद्रह अगस्त 1947 का जो वो दिन था, उस दिन को इंडिया को आजादी दे दी जाएगी एंड साथ ही में ये दो देश को भी अलग कर दिया जाएगा, इंडिया एंड पाकिस्तान को अलग कर दिया जाएगा। इस प्रकार से वो चीज है। लेकिन आपको एक छोटा सा चीज बताओ, आप जानते होंगे कि ये जो फैसला लिया गया था ये 14 अगस्त के दिन से लागू होने वाला था, इसीलिए शायद वो पाकिस्तान जो है हमसे एक दिन पहले इंडिपेंडेंस डे बनाते हैं। <laughs> ठीक है, जाने दो, वो स्टोरी बाद में बताएंगे, ठीक है, चलो वो जाने दो, ठीक है ना।
लेकिन समझ जाओ, ये सब चीज़ आपको समझ में आ जाएगी, हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे उस चीज़ में पाकिस्तान के बारे में, लेकिन हम इंडिया के बारे में फोकस ज़्यादा करेंगे, ठीक है। तो ब्रिटिश जो थे नॉर्मली उन्होंने डिसीजन ले लिया कि इंडिया और पाकिस्तान को अलग कर देंगे, लेकिन एक और फैसला उसमें था, क्योंकि देखो आप जानते हैं कि ब्रिटिश के अंडर में प्रिंसली स्टेट्स भी आते थे, ठीक है ना। प्रिंसली स्टेट्स मतलब क्या होते थे, राजाओं का राज्य। जैसे उस स्टेट में कोई गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं होता था, राजा लोग राजा राजा जैसा काम करते थे, उनकी प्रजा होती थी उस टाइम पे भी। तो प्रिंसली स्टेट्स को एक हुक्म दिया गया और एक आदेश ये दिया गया और एक सजेशन ये दिया गया, अगर आप चाहोगे, देखो हम तो अपने देश जा रहे हैं, ब्रिटिश हम अपने देश को लौट रहे हैं, तो आपकी अभी मर्जी है। प्रिंसली स्टेट्स के राजा लोग को जो आदेश दिया गया, उनको बोला गया कि आप लोग की मर्जी है, चाहे आप इंडिया में चले जाओ, मतलब इंडिया के कंट्री में शामिल हो जाए, या फिर आप चाहना चाहोगे पाकिस्तान तो उसमें भी आप शामिल हो सकते हैं, तो उनके ऊपर डिपेंड करता है। या तो आप इंडिपेंडेंट तरीके से रहना चाहते हो तो आप इंडिपेंडेंट तरीके से अपना खुद का कंट्री बना के भी रह सकते हो, ऐसा उस प्लान में, माउंटबेटन के प्लान में शामिल था। और आपको एक स्टोरी बताओ, आजादी के बाद ऐसे कई सारे स्टेट थे, ठीक है, जो अलग ही से अलग से ही रहते थे। Jammu Kashmir was the one of the state जो अलग से ही रहते थे, लेकिन धीरे धीरे इंडिया की गवर्नमेंट ने अपनी ट्राई करते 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 एक टाइम तक पूरे देश, पूरे स्टेट को अपने अंडर में ले लिया, इंडिया के अंदर घुसा लिया और इंडिया का एक नक्शा बहुत अच्छे तरीके से तैयार हो गया। इसके पीछे भी एक बहुत बेहतरीन और खूबसूरत सी स्टोरी है, किस प्रकार लोगों ने मेहनत की है और उसमें से बहुत बड़ा योगदान बहुत ज़्यादा लोग का रहा है, वो सब चीज़ हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको चाहिए दोस्तों वो सब चीज़ तो अलग अलग से एक वीडियो बना देंगे। कमेंट बॉक्स में जरूर से कमेंट करना कि आपको ऐसे अलग से वीडियो चाहिए क्या, क्योंकि ऐसे बहुत सारे राज है हमारे कंट्री के अंदर जो आपको शायद नहीं पता होगा और आपको पता होना चाहिए। लेकिन मैंने पढ़ाई की है दोस्तों एनसीईआरटीज की, और एनसीईआरटीज की पढ़ाई से याद आया, आप लोग के लिए हमने एक नया channel JR tutorials national study launch किया है, जिसमें हम ऐसे ही वीडियोस डालते हैं एनिमेशन के साथ। तो आप जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नया चैनल है, जाइए देखिए एनिमेशन कैसा लगता है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, ठीक है। चलो आ जाते हैं टॉपिक पे। तो माउंटबेटन प्लान्स के अकॉर्डिंगली प्रिंसली स्टेट को ऐसा बोला गया, ठीक है। फिर उसके बाद जो है एक समय ऐसा आ ही गया, 15 अगस्त का दिन, जिसमें हमें आजादी मिल गई। तो finally last topic that is India gains independence. क्या मिल गया? आजादी। India Gains Independence, हमें फाइनली क्या मिल गई? आजादी मिल गई, ठीक है। तो as per the independence act, जो ये एक्ट बनाया गया था, जो कानून बनाया गया था माउंटबेटन प्लान्स के अकॉर्डिंगली, इसके अकॉर्डिंगली इंडिया को 15 अगस्त 1947 के दिन हमें आजादी मिल गई। और उस टाइम पे एक मीटिंग कंडक्ट हुई थी, जो हॉल ऑफ पार्लियामेंट, जो हाउस है दिल्ली के अंदर, उसमें मिड नाइट में, रात को ही, रातों रात मीटिंग कंडक्ट की गई थी यहाँ पे फोर्टीन अगस्त को। मतलब आजादी पास हो गई थी 14 अगस्त को, लेकिन हम 15 अगस्त को सेलिब्रेट करते हैं क्योंकि मिड नाइट हो चुका था। तो फोर्टीन अगस्त के दिन वो सब चीज हो गया था, ठीक है, नाइनटीन फोर्टीन सेवन के बीच में। और रात को ही मिडनाइट में ही दोस्तों इंडिपेंडेंस की घोषणा हो गई कि हमारा देश अब आजाद है, अब हम किसी के गुलाम नहीं है। और जो 150 साल की जो गुलामी थी यार हमने इस देश में, जो ब्रिटिश के द्वारा हमने सही है, उस गुलामी का छुटकारा हमें मिल गया है और फाइनली हमें आजादी मिल गई है। और देखो ये बोलते हुए भी मेरे को गूज बम्स आ रहे हैं, क्योंकि यार ये तो फील के साथ मैं बोल रहा हूँ कि यार बहुत मेहनत लगी थी, बहुत सारे लोगों ने अपनी जान दी थी ये सब चीज को कुर्बानी करने में, ठीक है। तो ये सब चीज हो गया। और फाइनली 15 अगस्त के, 14 अगस्त के रात के दिन, यानी 15 अगस्त के मिडनाइट में ही दोस्तों जो ब्रिटिश का जो झंडा था जिसको बोला जाता है यूनियन जैक, ठीक है, ब्रिटिश का जो झंडा है जिसको यूनियन जैक कहा जाता है, उसको टेक डाउन किया गया, नीचे निकाला गया और हमारा जो तिरंगा था जिसको हम लोग ट्राई कलर बोलते हैं, तिरंगा, उसको लहराया गया आसमान की ऊंचाइयों में और हमारा उस चीज का प्रतीक बना कि हमारा देश अब आजाद हो चुका है, अब वो किसी का गुलाम नहीं है। और ये चीज आज भी बोलने में मुझे बहुत प्राउड हो रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये सब चीज हो गया एंड इतनी खुशी की बात थी कि फ्रीडम हमें मिल चुका था, वो लोग बहुत सारे उत्साहित थे, लेकिन उस दौरान देश में बहुत सारे दंगे भी हो रहे थे। जैसा मैंने बताया कि बहुत ज़्यादा वायलेंस हो रहा था हमारे कंट्री में उसी दौरान, और वायलेंस इतना ज़्यादा था कि बहुत सारे लोग खुशियाँ नहीं मना पाए। और उस दौरान तो गांधी जी बंगाल में गए थे या ताकि ये सब चीज़ें जो है उसको कंट्रोल कर सके, जो दंगे वगैरह है उसको कंट्रोल कर सके वहाँ पे। और लगभग छः महीने के बाद इंडिया को जब आज़ादी मिल गई, छः महीने के बाद दोस्तों एक टाइम आया जनवरी 1948, बहुत दुखद घटना हुई दोस्तों। कौन सा जनवरी याद रखना, 30 जनवरी 1948 में, ठीक है, एक व्यक्ति थे जिसका नाम था नाथूराम गोडसे। ये तो आपने सुना ही होगा, नहीं सुना होगा तो जाके सर्च कर लेना कौन थे। नथुराम गोडसे ये जो व्यक्ति था दोस्तों, इन्होंने गांधी जी की हत्या कर दी। 1948 में इन्होंने क्या कर दिया, गांधी जी को मार दिया, गांधी जी की हत्या कर दी गई। और गांधी जी ने, जिन्होंने देश के लिए अपनी बोलते हैं ना हर चीज मुमकिन कोशिश की, जिन्होंने देश को आज़ादी दिलवा दी, उन्हीं को मार दिया गया था 1948 में। बहुत बड़ी स्टोरी है इसके पीछे भी, कभी और डिस्कस करेंगे, लेकिन सिलेबस के हिसाब से ये सब चीज़ था। और हमारे देश में फाइनली ये सब चीज़ हो गया एंड धीरे धीरे करके सब चीज़ धीरे धीरे नॉर्मल होने लगा, लोग अलग हो गए, पाकिस्तान बन गया, इंडिया बन गया एंड धीरे धीरे सेटल होते होते काफ़ी समय लग गया। और यही था हमारा चैप्टर कि फाइनली इंडिया को आज़ादी मिल गई। और इसी के साथ हमारा ये जो आज का lecture video है, ये आपको उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। और इसी के साथ ये हमारा चैप्टर भी कंप्लीट हो गया जिसका नाम है India Gains Independence. तो उम्मीद करता हूँ कि हमारा ये वीडियो, ये चैप्टर आपको पसंद आया होगा। तो अपनी राय और सजेशन जरूर से हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और किस प्रकार के वीडियोस आपको और चाहिए तो प्लीज हमें कमेंट करते रहेगा। और अगर वीडियो पसंद आए, चैप्टर पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। उनको बताओ कि कितना इंपॉर्टेंट लेसन था आज, हमने कितना इंपॉर्टेंट चीज सीखा है और जो वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन आज आपको मिली है ना, शायद आपको पता नहीं होगा। तो please share to the maximum people. First time channel पे आए हो, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.